17 माज को थाना दंपद गंज पर एक स्विशना प्राप्स वी कि थाना दंपद गंज अंतरगत बाबु पुर्वा मुडवा से 23 वर्षी एक लड़की जो कुड़वार ब्लॉक किसी कान से बें थी वो घर वापस नहीं आई थे घर वालों ने ये भी सुचना दी कि लड़की का परणख हो गया है और संबगता उसके साथ कोई बुर्गटना हो गई है क्योंकि इस संबंध में उन्होंने कुछ आडियो वीडियो और फोटोग्राफ उपलब्द कराए जिसमें पीडिता के हाथ बढ़े हुए थे एक चित्र में उसके मुझसे खून निकल रहा था और एक चित्र में उसका एक फोटोग्राफ लगा हुआ था और नीचे एक मैसेज लिखा हुआ था जिसमें उनके परिवार की लगबग दस वर्श से जिस परिवार से रंज़श चली आ रही थी उसको जिमियधार ठराया एसी सिदी में एक अत्यनत गंभीर घटना का संग्यान लेते हुए मेरे द्वारा अपर पुलिस अधिशक और सीयो गलती राये के देशन और नेत्रत्यु में दो टीमों का गठन किया गया जो जमीनी सुषना और इलेट्रोनिक सरवलांस की अनलेसिस करने का काम जिन्होंने आ जमा करने के लिए उसके अकाउंट का इस्तमाल होता था यह भी गयात हुआ कि उसके द्वारा जो एक्टिविटीज थी अपनी पर्सनल एक्टिविटीज थी उसके संबंद में अपने परिवार से बहुत शेरिंग नहीं की आती थी हमारी टीम ने जब उसके नंबर के अनल यह जानकारी मिली एसाइटी स्वार्ट प्रभारी के निर्द्व में महिला रख्षी सहीत एक टीम रवाना की गई और कल शाम को उस लखी को समस्थीपुर में बरामत कर लिया गया और इसे पुलिस बल के साथ यहां लाया गया जो मुकतमा लिखा हुआ था उसकी धाराओं प्लेटफार्म पर उसकी एक अक्यात लड़के से बाक्षी तारम हुई जो बाद में समस्थीपुर का रहने वाला निकला यह लड़की और लड़का दोनों आपस में एक दूसरू को चाहते थे लेकिल यह जानकारी हुई कि लड़का मुस्लिम है और इसे लगता था कि इस साथ इसके परिवार का विवाद गाओं के ही एक वेक्ति से था वो दोनों ही परपस्ट सर्व करना चाहती थी इस लिए स्वयम इसने अपने अपरहन का नाटक किया वहां समस्थी पर पहुंचकर इसने स्वयम को रस्टे से बाज़ कर फोटोग्राफ अपने फोन से खीचा सिंदूर ले गई थी क्योंगि विवाह करना चाहती थी इस वेसं अिस सिंदूर को पानी में मिलाके प्षिछा कर फून का प्रश्टी रूपण किया इस प्रकार पूरी तरीके से गलस्ट शूचना देकर अपने आपको अफरिप कराने अपने आपका मर्डर होने की सूचन कर दो नहां कर दो